Hello friends, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम premiere pro के अंदर 3D camera animation सीखने वाले हैं, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि न्यूज़पेपर 3D animation यदि आप करना चाहते हैं आपकी किसी भी वीडियोस के लिए, यदि आप डॉक्यूमेंट्री बनाते हैं या फिर आप कुछ भी आप जो है यूट्यूब वीडियोस वगैरह बनाते हैं जिसमें आपको न्यूज़पेपर एनिमेशन दिखाना, वो भी थ्री में दिखाना है, तो वो आप कैसे premiere pro के अंदर आप लोग क्रिएट कर सकते हो। फ्रेंड्स, आप लोगों के काफ़ी ज़्यादा कमेंट आते हैं कि premiere pro की video editing आप बताइए, ट्यूटोरियल लेकर के आइए। तो आज की वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो चलिए डायरेक्टली चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने जो है premiere pro ओपन कर लिया। अब यहाँ पे हमें कुछ एसेट्स वगैरह जो है वो इंपोर्ट करने पड़ेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि यहाँ पे कुछ एसेट्स इंपोर्ट कर लेते हैं। लाइक जैसे कि हमें न्यूज़पेपर का एनिमेशन चाहिए, तो न्यूज़पेपर के लिए हम जो है कुछ आर्टिकल वगैरह जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। तो मैंने ऑलरेडी कुछ स्क्रीनशॉट्स वगैरह लिए रखे हैं, तो उनको मैं इंपोर्ट कर लूँगा। Then इसके बाद में हमें चाहिए रहेगा कुछ टेक्सचर, लाइक ओवरले वगैरह कुछ हमें यूज़ करना है, कुछ बैकग्राउंड यूज़ करना है, तो वो सारी चीज़ें चाहिए रहेंगी। तो वो सभी चीज़ें ऑलरेडी मैंने डाउनलोड करके रखी हुई हैं, तो वो मैं उनको इंपोर्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। Then इसके बाद में जो हम आगे की जो प्रोसेस है वो स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैं सभी एसेट्स को जो है इंपोर्ट कर लेता हूँ। तो लाइक जैसे मुझे कुछ टेक्सचर चाहिए, तो टेक्सचर के लिए मैंने जैसे यहाँ से इसको इंपोर्ट कर लिया। ये टेक्सचर जो है ये मुझे ठीक लग रहा है, तो इसको मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर ले रहा हूँ। आप चाहें तो और भी दूसरे टेक्सचर जो है इंपोर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये टेक्सचर मैंने इंपोर्ट कर लिया है। Then इसके बाद मैं एक दो टेक्सचर और जो है हम यहाँ पे इंपोर्ट कर ले रहे हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे ये टेक्सचर इंपोर्ट कर ले रहा हूँ और हम यहाँ पे मल्टीपल चीज़ें जो है यूज़ करेंगे। लाइक जैसे इसके बाद में मैं यहाँ पे कुछ लाइट लीक वगैरह यूज़ कर ले रहा हूँ। जैसे कि लाइट लीक के लिए ये मैंने यूज़ कर लिया, एक ओवरले, लाइट लीक ओवरले भी हम यूज़ करेंगे अपनी वीडियोज़ में। एंड हमें कुछ बैकग्राउंड्स वगैरह चाहिए हैं, तो हम पेपर का बैकग्राउंड के लिए हमने ये यूज़ कर लिया है। ये बैकग्राउंड हमें सही लग रहा है तो इसको हम यूज़ करेंगे। Then हमें चाहिए कुछ न्यूज़पेपर के आर्टिकल वगैरह, तो यहाँ पे हम देखेंगे तो ये कुछ न्यूज़ आर्टिकल है, ठीक है। तो हम इसको इंपोर्ट कर ले रहे हैं, तो ये न्यूज़ आर्टिकल हो गया। Then इसके बाद में एक दो न्यूज़ आर्टिकल और हैं जिनको हम इंपोर्ट कर ले रहे हैं। लाइक ये है एक न्यूज़ आर्टिकल, तो इसको भी हमने इंपोर्ट कर लिया है। और यहाँ पे हम कुछ एक पेपर इंपोर्ट कर ले रहे हैं जिसमें कुछ लेटर वगैरह जो लिखा हुआ है, तो उसको हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर ली हैं। अब इन्हीं का यूज़ करके जो है हम काफ़ी अच्छा जो है अपना एनिमेशन जो है क्रिएट करने वाले हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि यहाँ पे एक सीक्वेंस क्रिएट कर लेना। तो हमने यहाँ पे एक सीक्वेंस क्रिएट कर लिया है जो कि ऑलरेडी मैंने प्रीसेट बना के रखा है, फुल एच डी थर्टी एफ वाला, तो ये मैंने ऑलरेडी प्रीसेट बना करके रखा हुआ है। Then इसके बाद में हम क्या कर देंगे, इसको ओके कर देंगे। तो ये हमारा जो सीक्वेंस है वो रेडी हो गया है। तो अब हमें जो बैकग्राउंड है उसको इंपोर्ट कर लेना। तो ये देखिए हमने बैकग्राउंड को इंपोर्ट कर लिया है। अब हमें जितने देर का भी एनिमेशन करना है तो उतने देर का जो है आप यहाँ पर इसको लगा सकते हैं आप, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे मैंने जो है थर्टी सेकेंड का अभी इसको रख रहा हूँ मैं। थर्टी सेकेंड भी वैसे बहुत ज़्यादा है, बट कोई नहीं, अभी तो हम देखने के लिए इसको कर रहे हैं। तो चलिए मैं इसको कम ही कर देता हूँ, फिफ्टीन सेकेंड का कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो ये हमारा बैकग्राउंड है।
अब बैकग्राउंड को आपको चेक कर लेना है कि ये स्क्रीन में फिट है कि नहीं, मतलब बड़ा साइज़ तो नहीं था बैकग्राउंड का या फिर छोटा तो नहीं है, तो वो सारी चीज़ें आपको चेक करनी है। यदि बड़ा है तो आप उसको छोटा कर लें because texture ख़राब हो जाएंगे। तो सिंपल आप स्केल इसको कम करके देख सकते हैं, तो ऑलरेडी मतलब ये सही है, प्रॉपर हंड्रेड परसेंट फिट है पूरे स्क्रीन पे। तो यहाँ पे ये चीज़ हो चुकी है। अब हम यहाँ पे एक न्यूज़ आर्टिकल ले लेते हैं। तो न्यूज़ आर्टिकल हमने यहाँ पे इंपोर्ट कर लिया। तो ये देखिए आप न्यूज़ आर्टिकल हमने यहाँ पे ले लिया है। तो ये एक न्यूज़ आर्टिकल है। तो इसकी जो साइज़ है वो हम इंक्रीज़ कर लेंगे। तो लाइक जैसे कि मैंने इसका साइज़ इंक्रीज़ कर लिया यहाँ पे, ठीक है। तो ये हमने न्यूज़ आर्टिकल रख लिया यहाँ पे। अब हमें चाहिए यहाँ पे जो टेक्सचर वगैरह है वो सभी चीज़ें चाहिए। तो टेक्सचर वगैरह जो है हम इंपोर्ट कर लेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है कि यहाँ पे हम इस बैकग्राउंड का एक डुप्लीकेट क्रिएट कर दे रहे हैं। मैं आपको आगे बताऊंगा कि किस कारण से हम जो डुप्लीकेट यहाँ पे क्रिएट कर रहे हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक डुप्लीकेट क्रिएट कर दी। डुप्लीकेट क्रिएट करने के लिए ऑल्ट बटन को आपको होल्ड करके रखना है, देन इसके बाद में उसको नीचे के साइड में ड्रैग कर देना है, फिर ऊपर के साइड में यदि आप रखना चाहते हो तो ऊपर के साइड में ड्रैग कर दीजिए, लेकिन ऑल्ट बटन को होल्ड करके रखना है। और जैसे ही कर्सर छोड़ेंगे उसके बाद ऑल्ट बटन छोड़ना है आपको, ठीक है। अब यहाँ पे हमें क्या करना है कि जो न्यूज़ आर्टिकल है इसका जो ब्लेंडिंग मोड है वो हम चेंज करेंगे ताकि जो टेक्स्ट वगैरह है ये सारी चीज़ें जो है पेपर में दिखाई देने लग जाएँ। तो सिंपल हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस लेयर को सिलेक्ट करके यहाँ पे जाएंगे ओपेसिटी में, ब्लेंड मोड पे जा करके इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ये देखिए हमारे जो टेक्स्ट थे काफ़ी अच्छे जो है यहाँ पे ब्लेंड हो चुके हैं। यहाँ पे लग रहा है कि पीछे जो टेक्सचर है इसमें टाइप है सारे टेक्स्ट वगैरह, ठीक है। देन इसके बाद हमें क्या करना है कि इसके बाद हमें चाहिए यहाँ पे लाइक लाइट लीक चाहिए, तो लाइट लीक हम सिंपल इंपोर्ट कर लेंगे और ये एक्स्ट्रा वाला पार्ट है, एक्स्ट्रा वाले पार्ट को कट कर देंगे और इसको डिलीट कर देंगे। कट कैसे किया मैंने, तो यहाँ पे मैंने शॉर्टकट बनाया हुआ है। तो ऑलरेडी मैंने शॉर्टकट के ऊपर जो premiere pro के सारे शॉर्टकट्स के ऊपर जो है काफ़ी ज़्यादा बताया हुआ आप लोगों को। तो यदि आपने पुरानी वीडियोज़ नहीं देखी तो उन वीडियोज़ को जरूर देखें चैनल पर जा करके, वहाँ पर मैंने बहुत सारी चीज़ें जो है बताई हुई हैं शॉर्टकट से रिलेटेड। इसको हम थोड़ा सा नीचे कर लेते हैं। अब हमें यहाँ पे जो है लाइट लीक जो हमने लगाई है, तो लाइट लीक का साइज़ देख लेंगे एक बार, ये सही है कि नहीं। तो यहाँ पे भी ये सही है साइज़ इसकी। अब हमें इसका जो ब्लेंड मोड है वो चेंज कर देना, तो हमने सिंपल यहाँ पे कर दिया ओवरले, ठीक है। तो ओवरले आपने देखा यहाँ पे होगा। तो अब इसको हम सॉफ्ट लाइट करके देखेंगे तो सॉफ्ट लाइट में थोड़ा ठीक दिख रहा है। देन इसकी जो ओपेसिटी है वो हम यहाँ पे थोड़ा सा कम कर देंगे बिकॉज क्योंकि बहुत ज़्यादा डार्क लाइट लग रही है, तो इसकी ओपेसिटी हम कर देते हैं यहाँ पे थर्टी। तो ये थोड़ा सा सही लग रहा है देखने में। तो अभी हम प्ले करके देखेंगे तो थोड़ा सा अच्छा इफेक्ट आ रहा है यहाँ पे, थोड़ा सा लाइट का थोड़ा थोड़ा इफेक्ट आ रहा है, थोड़ा अच्छा लग रहा है। आप चाहें तो थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं, लाइक मैंने यहाँ पे थर्टी फाइव कर दिया है, तो ये भी मुझे सही लग रहा है, ठीक है। तो हम इसको थर्टी फाइव ही रखते हैं अभी के लिए फ़िलहाल, और बाद में यदि लगता है तो हम इसको चेंज कर लेंगे। देन इसके बाद में हमें क्या करना है कि हमें यहाँ पे इंपोर्ट करना है स्क्रैचेस, ठीक है। तो ये आप देख रहे हैं ये जो स्क्रैचेस वगैरह हैं, तो ये हमको इंपोर्ट करना है कि इसके ऊपर जो टेक्स्ट है वो यहाँ पे आ, मतलब ये पूरे सीन के ऊपर जो है स्क्रैचेस वगैरह आएंगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं हम कि कौन सा ज़्यादा बेस्ट है। तो ये वाला मैं बड़े स्क्रैचेस हैं, ये वाले में थोड़ा छोटा है, तो इसको हम इंपोर्ट करके एक बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे तो ये थोड़े छोटे छोटे साइज़ के हैं। तो सिंपल इसको हमने क्या किया, यहाँ पे ब्लेंडिंग मोड इसका भी चेंज कर देंगे। तो हमने सॉफ्ट लाइट कर दिया इसका। तो सॉफ्ट लाइट में थोड़ा सा डार्क हो रहा है ये, तो इसको सीधे हम क्या कर देंगे यहाँ पे ओवरले कर देंगे। तो ओवरले में बहुत ज़्यादा डार्क हो गया, तो यहाँ पे इसको हम स्क्रीन कर देंगे। तो स्क्रीन में यहाँ पे ठीक है।
अब यहाँ पे जो टेक्सचर है थोड़ा थोड़ा से आ रहा है टेक्सचर, ठीक है। तो यदि आपको और चाहिए टेक्सचर तो सिंपल आप क्या करेंगे, तो ये वाला डस्ट पार्टिकल जो है इसको भी इंपोर्ट कर दीजिए और यहाँ पे जा करके इसको भी हम स्क्रीन कर देंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे थोड़ा सा काफ़ी अच्छा जो है लुक यहाँ पे आ चुका है। तो अब इसका जो ये यहाँ पे बड़े टेक्सचर वाला जो है यहाँ पे जो डस्ट स्क्रैचेस जो हैं बड़े साइज़ के हैं थोड़ा सा, तो इसकी ओपेसिटी थोड़ा हम कम कर देंगे। लाइक जैसे कि मैंने यहाँ पे कर दिया इसको सिक्सटी परसेंट, ठीक है। तो अब आप ये देखें काफ़ी अच्छा यहाँ पे देखने में लुक लग रहा है, या फिर सिक्सटी थोड़ा कम लग रहा है तो हम इसको सेवेंटी कर देते हैं। तो अब थोड़ा सा लुक सही लग रहा है, बट अभी भी यहाँ पे ये बहुत ज़्यादा फ्लैट लग रहा है। इसको और ज़्यादा रियलिस्टिक हमें कैसे बनाना है तो वो चीज़ हम यहाँ पे देखेंगे। तो सिंपल हमें क्या करना है कि हमें यहाँ पे ये जो इमेज यहाँ पे ली हुई हमने, तो ये ऊपर के जो डस्ट स्क्रैचेस हैं इसको जो है हम अभी के लिए फ़िलहाल यहाँ पे हाइड कर दे रहे हैं, बिकॉज अभी इसकी ज़रूरत हमें नहीं है यहाँ पे। तो सिंपल, और यहाँ पे जो लाइट लीक है इसकी भी ज़रूरत अभी हमें नहीं है। तो सिंपल हमें क्या करना है कि जो न्यूज़ आर्टिकल है और ओल्ड जो पेपर टेक्सचर हमने लिया था, इन दोनों को हमको कर देना है नेक्स्ट यहाँ पे। तो सिंपल हम राइट माउस क्लिक करेंगे दोनों को सिलेक्ट करके और नेक्स्ट बटन पर क्लिक कर देंगे। तो ये हमारा जो फाइल है तो ये नेक्स्ट हो चुकी है। अब यहाँ पे जो हमने नीचे बैकग्राउंड रखा हुआ था, तो ये मैंने इसलिए रखा हुआ था बिकॉज क्योंकि अब जब हमने इसको नेक्स्ट कर दिया है तो यहाँ पे अब इसको हम छोटा बड़ा करेंगे तो पीछे भी जो है हमें बैकग्राउंड दिखाई देगा। तो यहाँ पे हम इसको रोटेट वगैरह जब करेंगे तो वो पीछे ब्लैंक एरिया ना दिखाई दे, इसलिए खाली ना दिखाई दे, इस कारण से हमने उसका डुप्लीकेट करके रखा हुआ था, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा आप। अब सिंपल हमें क्या करना है कि इसका जो स्केल है इसको सिंपल हम रीसेट कर देते हैं। अब इसके ऊपर हमको एक इफेक्ट डालना है, इफेक्ट का नाम है बेसिक थ्री डी, ठीक है। तो ये बेसिक थ्री डी जो इफेक्ट है ये हमने यहाँ पे डाल दिया है इसके ऊपर। अब आप देखोगे तो यहाँ पे आपको बेसिक थ्री डी की प्रॉपर्टीज़ यहाँ पे दिखाई देने लग गई हैं, ठीक है। तो इसको सिंपल हम यहाँ पे यूज़ करेंगे तो लाइक जैसे कि इसको आप इस तरीके से रोटेट कर सकते हो, जैसे कि मैंने थोड़ा सा यहाँ पे माइनस में कर दिया है। देन इसके बाद में आपने यहाँ पे थोड़ा सा इसको इस तरीके से रोटेट कर सकते हो, ठीक है। तो ये जो लुक है पूरा ओवरऑल यहाँ पे काफ़ी अच्छा लुक यहाँ पे आ जाएगा आपका। तो ये देखिए इस तरीके से हमने यहाँ पे इसको कर दिया है। अब ये डिस्टेंस टू इमेज है जो, तो यहाँ पे आप जैसे इसको बढ़ाओगे घटाओगे तो ये देखो आप काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे जूम एनिमेशन दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये देखो आप इस, इस तरीके से जो है हमें यहाँ पे जूम इफेक्ट का जो है ट्राई कर लेना है। तो ये देखिए कितना अच्छा एनिमेशन जो है आपको यहाँ पे देखने मिल जाता है, ठीक है। तो इसको जो है आपको इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है कि जब बहुत ज़्यादा भी नहीं लगे और बहुत कम भी नहीं लगे, ठीक है। तो ऐसा आपको यहाँ पे सेट कर लेना प्रॉपर। तो ये मैं यहाँ पे थोड़ा और बढ़ा रहा हूँ इसको, ठीक है, ताकि हम इसका जो एनिमेशन मूव कर सकें, ठीक है। वो चीज़ यहाँ पे देखनी है आपको। तो अब हमें क्या करना है, सिंपल की जो नेक्स्ट है तो इसके डबल क्लिक करेंगे आप, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली आप इंपोर्ट यहाँ पे डायरेक्टली आ जाएंगे आप। तो ये चीज़ जो पार्ट देख रहे हैं तो यहाँ पे सीधा आपको सीधा सीधा सारी चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो अब जो एनिमेशन करेंगे हम, जो हाईलाइट करना रहता है हमको न्यूज़ आर्टिकल में टेक्स्ट को हाईलाइट करना होता है तो वो कैसे करेंगे, तो वो चीज़ हम यहाँ पे देख लेते हैं।
सिंपल यहाँ पे हम आएंगे रेक्टेंगल टूल पे। रेक्टेंगल टूल पे आने के बाद में हमें जिस भी पार्ट को हाईलाइट करनी है, लाइक जैसे हमें इसको हाईलाइट करना है इस लाइन को, तो उसके ऊपर जो है इस तरीके से हम जो यहाँ पे एक शेप ड्रॉ करेंगे, ठीक है। शेप ड्रॉ करने के बाद में आपको यहाँ पे आ जाना है इसेंशियल ग्राफिक्स पैनल पे, ठीक है। इसेंशियल ग्राफिक्स पैनल पे जैसे ही आएंगे तो आप शेप पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो कलर है तो कलर पे क्लिक करेंगे आप और यहाँ पे इसका जो कलर है वो चेंज कर देंगे, ठीक है। तो ये यहाँ पे हमने जो है इसको डार्क कर दिया है, या फिर आप चाहें तो आप इसको लाइट जैसा भी रखना चाहते हैं आप वैसा यूज़ कर सकते हैं। तो अभी के लिए फ़िलहाल हमने ये कलर चूज़ कर लिया है, अब कलर इसका जो है हम बाद में चेंज कर सकते हैं। देन इसके बाद में आपको क्या करना है कि यहाँ पे ये चीज़ होने के बाद में आपको इसका जो ब्लेंडिंग मोड है वो चेंज करना पड़ेगा ताकि जो टेक्स्ट है पीछे वो दिखाई देने लग जाए। तो सिंपल हम यहाँ पे ब्लेंड मोड पे आएंगे और इसमें हम जा करके इसको मल्टीप्लाई कर देंगे। तो जैसे हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये देखें काफ़ी अच्छा इफेक्ट आपको यहाँ पे देखने मिल जा रहा है। बट जो इसका टेक्स्ट है तो टेक्स्ट हमें थोड़ा सा जो कलर है बैकग्राउंड का तो वो हमें सही करना है थोड़ा सा, ठीक है। तो उसको कैसे हम सही करेंगे, तो लाइक जैसे कि यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं। अब जो भी कलर बेस्ट लगेगा उस कलर को हम यहाँ पे चूज़ करेंगे। एग्जाम्पल के लिए जैसे कि हमने इसको अभी ये वाला डार्क कलर यहाँ पे चूज़ कर लिया, ठीक है। बट अभी यहाँ पे आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा जो है शार्प एज आपको दिखाई दे रही है, तो थोड़ा सा सिनेमैटिक लुक यहाँ पे नहीं आ रहा है। लाइक जैसे कि कोई डॉक्यूमेंट्रीज वीडियोस वगैरह होते हैं तो वहाँ पे सिनेमैटिक लुक लाने के लिए थोड़ा सा स्क्रैचेस वगैरह हो तो वो थोड़ा सा देखने में काफ़ी ज़्यादा कूल लगता है थोड़ा सा, और यहाँ पे रियलिस्टिक फील आ रहा है। बिकॉज क्योंकि यहाँ पे पीछे जो पेपर देख रहे हो आप ओल्ड पेपर है, ओल्ड पेपर हमने यूज़ किया है तो यहाँ पे जो कलर्स वगैरह हैं और यहाँ पे स्क्रैचेस वगैरह होंगे तब जा करके थोड़ा सा रियलिस्टिक फील आएगा, ठीक है। तो सिंपल हमें क्या करना है कि जो ये हमने यहाँ पे ग्राफिक्स जो ऐड किया हुआ है यानी कि रेक्टेंगल जो ऐड किया हुआ है इसके ऊपर हमें कुछ इफेक्ट्स डालने हैं। तो हम जाएंगे इफेक्ट पैनल पे और यहाँ पे सर्च करेंगे हम रफ इन एज, ठीक है। तो ये देखें रफ इन एज हमको सर्च करना है। तो ये जैसे हमने टाइप किया आर ओ यू, तो ये देखो आप यहाँ स्टाइलाइज में आपको रफ इन एज दिखाई देगा। तो इसको सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे हम, तो ये देखो इसके ऊपर ड्रैग एंड ड्रॉप करने पे हमको यहाँ पे ये जो सेटिंग्स है रफ इन एज की ये देखने मिल जाती हैं। तो यहाँ पे थोड़ा सा सेटिंग हम इसको एडजस्ट करेंगे, लाइक जैसे कि कॉम्प्लेक्सिटी को हम बढ़ा देंगे। तो आप यहाँ पे डिटेल से देखोगे तो जैसे कि मैं जूम करके दिखा देता हूँ आपको, ठीक है। तो अब आप यहाँ पे देखोगे तो रफ इन एज जैसे यहाँ पे नहीं था तो ये एकदम स्ट्रेट दिखाई दे रहा था। ये देखिए आप, ये चीज़ मैं यहाँ पे आपको जूम करके दिखा रहा हूँ, तो यहाँ पे एकदम स्ट्रेट दिखाई दे रहा है लाइन। अब जैसे रफ एंड एज को हम यहाँ पे लगा रहे हैं तो यहाँ पे जो कॉम्प्लेक्सिटी मैंने बढ़ा दी तो ये देखो काफ़ी अच्छा जो है यहाँ पे फील आपको देखने मिल रहा है। तो बॉर्डर की जो साइज़ है आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं कितना आपको रखना है, लाइक जैसे कि हमें समथिंग इतना चाहिए। तो ये चीज़ देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है, काफ़ी कूल लग रही है और सिनेमैटिक लुक लग रहा है यहाँ पे देखने में, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे फिट कर देता हूँ। तो ये इस तरीके से रफ एंड एज का यूज़ करके आप बहुत ही अच्छा लुक जो है यहाँ पे आप जनरेट कर सकते हो, ठीक है। सिंपल। अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि इसमें एनिमेशन भी लगाना है आपको, कि एनिमेशन ये लेफ्ट से राइट में एनिमेट होते हुए रिवील हो पूरा, ठीक है। तो उसके लिए हमें क्या करना, तो उसके लिए एक इफेक्ट और हमें अप्लाई करना पड़ेगा जिसका नाम है क्रॉप। तो ये हम जाएंगे क्रॉप पे, ठीक है। तो ये क्रॉप पे जैसे जाएंगे तो इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे। तो जैसे हम इसको ड्रैग एंड ड्रॉप करेंगे तो यहाँ पे हमको क्रॉप की वैल्यू देखने मिल जाएगी। अब हमें एनिमेशन कितने फ्रेम का करना है तो वो हम देख लेंगे यहाँ पे, लाइक कितनी देर का एनिमेशन आपको करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपको जो क्रॉप इफेक्ट दिखाई दे रहा है, तो अब यहाँ पे क्रॉप इफेक्ट जो है इसमें आपको एनिमेशन करना, लाइक कितनी देर का एनिमेशन आपको करना है। जैसे कि यहाँ पे मैं प्ले कर रहा हूँ इसको, तो ये देखिए, तो अब आपको कितने सेकंड का एनिमेशन करना उसके अकॉर्डिंग जो है आप यहाँ पे एनिमेट कर सकते हैं, की लगा सकते हैं। तो सिंपल आपको यहाँ पे लेफ्ट से राइट में रिवील करना है, तो जैसे कि हमने यहाँ पे राइट में यहाँ पे की लगा दी है। देन स्टार्टिंग में आएंगे हम और स्टार्टिंग में आने के बाद में इसको हम हंड्रेड परसेंट कर देंगे। तब आप देखोगे आप कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा एनिमेशन आपको देखने मिल रहा है। अब इसको थोड़ा सा और स्लो करना है तो इसको की को आगे कर दोगे आप और यहाँ पे आप देखोगे आप तो बहुत ही प्यारा एनिमेशन आपको यहाँ पे देखने मिल जा रहा है। तो इस तरीके से आप इसको पूरा एनिमेट कर सकते हो, ठीक है। तो अब सिंपल क्या करना है आपको यहाँ पे, अब इसको और ज़्यादा स्मूथ करने के लिए आपको यहाँ पे क्या करना होगा, राइट माउस क्लिक करेंगे आप यहाँ पे की के ऊपर और यहाँ पे आप इसको कर देंगे ईज इन, ठीक है। लास्ट वाले को ईज इन करेंगे और फर्स्ट वाले को आप यहाँ पे कर देंगे ईज आउट। तो ये देखिए अब जो एनिमेशन है ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप बहुत ही अच्छा एनिमेशन यहाँ पे कर सकते हैं। अब यहाँ पे आकर के देखेंगे हम तो ये देखिए बहुत ही अच्छा एनिमेशन यहाँ पे आपको देखने मिल रहा है। तो अब यहाँ पे आपको क्या करना है कि इसको थोड़ा सा आपको एडजस्ट करना है और यहाँ पे एनिमेशन लगाना है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल हमने यहाँ पे इस तरीके से उसको एडजस्ट कर दिया है। अब हम देखेंगे यहाँ पे तो इसमें हमको लगानी है की, तो लाइक जैसे कि हमने यहाँ पे पोजीशन की की लगा दी और यहाँ पे जो है आ, स्केल की की लगा देंगे और आगे जा कर के कितनी देर का एनिमेशन करना है तो उस हिसाब से हम इसको जो है ऐसे मूव करेंगे, ठीक है। तो ये देखो आप इस तरीके से हमने मूव कर दिया यहाँ पे। अब जो है यहाँ पे काफ़ी अच्छा एनिमेशन जो है यहाँ पे देखने मिल रहा है। तो ये देखिए हमने इस तरीके से इसको मूव कर दिया। तो अब यहाँ पे एनिमेशन देखेंगे हम तो ये देखो आप कितना प्यारा एनिमेशन आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है। तो इस तरीके से आपने एनिमेशन कर लेना है, जितने भी चाहें आप उस तरीके का एनिमेशन कर सकते हैं। मतलब जितने भी आपने जो है न्यूज़ आर्टिकल दिखाने हैं तो उनको जो है इस तरीके से आप लगा करके एनिमेट कर सकते हैं। दूसरे एंगल में आपको दिखाना है तो लाइक आप इसको और दूसरे एंगल में जो है इसको टिल्ट वगैरह कर सकते हैं और यहाँ पे फिर उसमें की लगा करके उसको एनिमेट कर सकते हैं। तो बहुत ही ज़्यादा ईजी है। बट यहाँ पे अभी हमारा जो काम है पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है, तो सिंपल इसमें जो है हम यहाँ पे अभी और प्रोसेस करेंगे। तो लाइक जैसे अभी आप देख रहे हो तो ये थोड़ा सा सिनेमैटिक लुक तो थोड़ा सा आ रहा है, बट उतना अच्छा सिनेमैटिक लुक अभी नहीं बन पा रहा है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, तो उसके लिए हमें सिंपल एक चीज़ करनी है कि लाइक हमें यहाँ पे जाना है प्रोजेक्ट पैनल पे, और प्रोजेक्ट पैनल पे आने के बाद में आपको यहाँ पे एक न्यू जो है कलर मेट है वो आपको यहाँ पे क्रिएट करनी है। तो यहाँ पे न्यू कलर मेट हमने क्रिएट कर ली, वो भी ब्लैक कलर की करनी है आपको। देन इसके बाद में ओके कर देना है। देन इसके बाद में इस चीज़ को जो है इंपोर्ट करना है आपको। यहाँ पे इंपोर्ट करने के बाद में आपको इसको पूरा फिल कर लेना है, मतलब फुल कर लेना है लेंथ में जितनी भी लेंथ है आपकी। देन इसके बाद में आपको यहाँ पे एक मास्क क्रिएट करना है। तो मास्क क्रिएट करने के लिए आपको ओपेसिटी में आकर के जो यहाँ पे सर्कल है इस पर क्लिक कर देना है। तो इसमें हम जैसे ही सर्कल में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस टाइप से सर्कल देखने मिल जाएगा। तो आप उसको जो है ऐसे एडजस्ट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे आपको इस तरीके से यहाँ पे उसको एडजस्ट कर देना है। ये देखें यहाँ पे हमने जो है उसको इस तरीके से एडजस्ट कर लिया पूरा, ओके। तो ये हमने प्रॉपर एडजस्ट कर लिया है। देन इसके बाद में आपको इसमें इन्वर्ट कर देना। तो जैसे ही आप इन्वर्ट करोगे तो ये बाहर साइड में चला जाएगा और फिर आपको यहाँ पे जो फेदर है वो आपको यहाँ पे बढ़ा लेना है। तो ये देखिए हमने जो फेदर है वो इसको बढ़ा दिया है। अब इसकी जो ओपेसिटी है वो आपको यहाँ पे कम कर देनी है। तो लाइक हमने यहाँ पे इसकी ओपेसिटी कर दी है सेवेंटी, ठीक है, सेवेंटी हमने ओपेसिटी कर दी है। तो यहाँ पे काफ़ी अच्छा लुक आ रहा है। तो इसको फेदर जो है हम थोड़ा सा और बढ़ा देंगे तो और भी अच्छा लुक यहाँ पे आपको देखने मिल जाएगा। तो देखिए काफ़ी अच्छा विनिएट जो है ये यहाँ पे हमने जो है क्रिएट कर दिया है, ठीक है। अब हमें क्या करना है कि सिंपल हमें यहाँ पे एक और लेयर क्रिएट करनी है, लाइक जैसे कि एडजस्टमेंट लेयर हमें क्रिएट करनी है यहाँ पे। तो ये हमने यहाँ पे एडजस्टमेंट लेयर क्रिएट कर ली है और इसके बाद में इसको जो है हमें यहाँ पे इंपोर्ट कर देना है। अब सेम चीज़ जो है हमें जैसे हमने इसमें लगाया था मास्क, वैसे ही मास्क हमको इसमें भी लगाना है, बट एग्जैक्ट हम दोबारा ना लगा करके एग्जैक्ट हम सेम लगाएंगे मास्क को। तो यहाँ पे इसको हम कॉपी कर लेंगे, देन एडजस्टमेंट लेयर पे आने के बाद में यहाँ पे ओपेसिटी में क्लिक करने के बाद में हम इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है। अब एडजस्टमेंट लेयर में हमको कुछ इफेक्ट डालना है जिसका नाम है यहाँ पे गॉसियन ब्लर। तो ये देखिए हम यहाँ पे गॉसियन ब्लर को यहाँ पे सर्च करेंगे और यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे इसके ऊपर, और यहाँ पे इसकी जो वैल्यू है वो बढ़ा देंगे थोड़ा। तो लाइक जैसे हमने इसको ट्वेंटी कर दिया, तो ट्वेंटी में यदि ज़्यादा लग रहा है आपको तो यहाँ पे फिफ्टीन कर दीजिए, तो फिफ्टीन में थोड़ा सा सही लग रहा है देखने में। तो अब आप देखेंगे बहुत ही अच्छा सिनेमैटिक लुक आपको यहाँ पे ओवरऑल देखने मिल रहा है। तो अब जो स्क्रैचेस वगैरह हैं, लाइट लीक वगैरह है, तो इनको आप ऊपर लेकर के आ जाइए। तो सिंपल आपको क्या करना है कि ये यहाँ पे इन लेयर्स को नीचे कर देना है और ये लेयर्स को आपको ऊपर कर देना है। और ये देखिए बहुत ही अच्छा लुक आपको यहाँ पे देखने मिल रहा है, ठीक है। अब जो है ये स्क्रैचेस वगैरह काफ़ी अच्छा यहाँ पे लुक आपको ओवरऑल देखने मिल जा रहा है। तो सिंपल आप इसकी जो ओपेसिटी वगैरह है आप यहाँ पे कम ज़्यादा कर सकते हैं। लाइक जैसे कि मैंने यहाँ पे इसको ओपेसिटी कर दी समथिंग सेवेंटी एंड ऊपर वाले की कर दी यहाँ पे सिक्सटी, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा लुक आपको यहाँ पे ओवरऑल देखने मिल रहा है। तो ये देखिए काफ़ी अच्छा सिनेमैटिक लुक आप इस तरीके से यहाँ पे पूरा क्रिएट कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को जो ये मैंने बताए हैं स्टेप्स, तो ये स्टेप फॉलो करके आप आपके वीडियोस को बहुत ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पे ले जा सकते हो। तो यदि आप लोगों को ये इस तरीके का वीडियो जो पसंद आते हैं तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए, मैं और भी ज़्यादा इस टॉपिक में वीडियोज़ लेकर के आऊँगा। और यदि आप किसी दूसरे टॉपिक में भी देखना चाहते हैं वीडियो को तो मुझे नीचे कमेंट करके बताइए, मैं जल्द से जल्द उन टॉपिक में भी वीडियो लेकर के आऊँगा। तो फ्रेंड्स मैं मिलूंगा एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ में, तब तक के लिए take care and be creative.